हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आज हम लोग अपना Tense का सीरीज को आगे बढ़ा रहे हैं। हम लोग पिछले वीडियो में क्या पढ़े थे दोस्त? Tense पढ़े, Tense का डेफिनेशन पढ़े, Present Tense पढ़े, उसके सारे types को पढ़ लिए दोस्त। आज हम लोग पढ़ेंगे Past tense, ठीक है। चलिए आज हम लोग क्या पढ़ते हैं? Past tense पढ़ते हैं दोस्त। Past tense पढ़ेंगे, इसमें भी बिल्कुल वैसा ही होता है, simple past, past continuous, past perfect, past perfect continuous. चलिए ठीक है, अब एक एक करके सब पढ़ लेते हैं दोस्त। एक पढ़ा पढ़ते हैं सिंपल पास्ट। सिंपल पास्ट क्या होता है दोस्त? जैसे हम लोग सिंपल प्रेजेंट में क्या पढ़े थे, जो हमारी आदत होती है, हमारी डेली जो आदत होती है, जो कल भी थी आज भी है कल भी रहेगी, मतलब ये आदत है ना भाई। हम आप लोगों को सिखाते हैं तो कल भी सिखाते थे, आज भी सिखा रहे हैं, कल भी सिखाएंगे। ये मेरी आदत हो गई है आपके साथ अपने इंफॉर्मेशंस को शेयर करने की, तो ये मेरी आदत है, तो इसको हम लोग सिंपल प्रेजेंट में लिखेंगे। अब बट कुछ आदत ऐसी भी होती है जो पहले थी लेकिन अब नहीं है। मेरी आदत पहले थी लेकिन अब नहीं है। जैसे आप सुने होंगे आपके घर में जो आपके पिताजी होंगे, आपके दादाजी होंगे, आपकी दादी माँ होंगी, जो बड़े बुजुर्ग होंगे घर में, वो लोग अक्सर सब बोलते हैं, जानते हो जब हम लोग स्कूल जाया करते थे तो ऐसा होता था, ऐसा होता था, वैसा होता था। मतलब वो जब स्कूल जाते थे तब की बात है, अभी वो स्कूल नहीं जाते हैं। मैं जब पढ़ता था, अरे भैया उस समय वो पढ़ते थे, अब वो नहीं पढ़ते हैं। उस समय उनकी आदत थी लेकिन अभी आदत नहीं है। जब हम लोग खेला करते थे, अरे भैया जब आप खेलते थे तब की बात है, आज आप नहीं खेल रहे हैं। मतलब ये आदत पुरानी थी, पहले की थी, लेकिन अब आदत वो नहीं है, यानी कि उस काम का असर अब नहीं है। इसका मतलब वो क्या हो गया? Past tense. क्लियर हो रहा है दोस्त? उस काम का असर नहीं है, इसलिए वो क्या हो गया? Past tense. इसका स्ट्रक्चर क्या होता है? Subject plus V two plus object. ठीक है, मैं खाता था, मैं फुटबॉल खेलता था, खेला करता था, किसी भी तरह का बात है, ठीक है।
मैं आम खाता था या मैंने आम खाया, मैंने आम खाया, इन दोनों में से किसी भी तरह से हम लोग यूज कर सकते हैं दोस्त, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आई एट अ मैंगो, किसी भी तरह से आप लिख सकते हैं। बहुत सारा एग्जाम्पल है जो आप खुद से लिखेंगे, हम आपको बस एक हल्का रफ आइडिया देते चलते हैं दोस्त। ये हो गया, ठीक है। दूसरा चीज क्या होता है, मैं खेला करता था, मैं खेला करता था। एक अभी थोड़ी देर पहले हम बोले मैं खेला करता था। तो जब इस तरह का वाक्य हो जाता है ना दोस्त, तो इसको हम लोग ऐसे भी लिखते हैं, आई यूज्ड टू प्ले, यहां यूज लगा के बना देते हैं, ठीक है। आई यूज टू प्ले, खेला करता था, जाया करता था, आई यूज टू गो, मैं पढ़ा करता था, आई यूज टू रीड। ऐसे करके हम लोग इसका ट्रांसलेशन बनाते हैं सिंपल पास्ट में, ठीक है। कभी-कभी क्या होता है ना कि सिंपल पास्ट या Past tense से हम लोग प्रेजेंट का भी अर्थ निकालते हैं। चलिए आपके लिए एक सवाल देते हैं, हमको कोई एक, दो ऐसा वाक्य बताइए, ये आपका सवाल है दोस्त, कोई दो ऐसा वाक्य बताइए जो पास्ट में लिखा गया हो लेकिन अर्थ प्रेजेंट में आता हो। ये आपके लिए सवाल है, बहुत मस्त सवाल है दोस्त। हम अगले वीडियो में इसका आंसर आपको दे देंगे। सेंटेंस पास्ट में होना चाहिए और अर्थ प्रेजेंट में होना चाहिए, लिखा होना चाहिए पास्ट में, अर्थ आना चाहिए प्रेजेंट में। बताइएगा इसका आंसर, ठीक है। अगले वीडियो में हम इसका आंसर आपको दे देंगे, आपको बताना है। अब पढ़ते हैं past continuous, past continuous tense. जैसे हम लोग प्रेजेंट में पढ़े ना बाबू, प्रेजेंट में क्या पढ़े कि जब काम रिसेंट पास्ट में शुरू हुआ है और अभी तभी चल रहा है। सेम चीज यहां भी देख लीजिएगा, पास्ट में क्या हो जाता है, काम कंटिन्यू पास्ट में शुरू हुआ और पास्ट में ही जारी था। जब पास्ट की बात कर रहे हैं तो जिस समय ये काम शुरू हुआ होगा ना, उस समय बस रिसेंट पास्ट में ही शुरू हुआ होगा, क्योंकि जिस वक्त ये बात बोली जा रही होगी उस समय बस थोड़ी देर पहले ही शुरू हुई होगी और पास्ट में ही चल रही थी। देखिए भैया, सिर्फ समझना है, ठीक है, पूरा समझ का खेल है, कैसे हम लोग यूज करेंगे।
ठीक है, पास्ट कंटिन्यूअस में वैसे ही यूज करेंगे। इसका स्ट्रक्चर हो जाएगा subject plus was were plus V four plus object. और was were plus V four plus मतलब मैं खा रहा था, मैं रोटी खा रहा था, या मैं भात खा रहा था, मैं सब्जी खा रहा था, मैं खेल रहा था, कुछ भी कर सकते हैं। तो मान लेते हैं कि मैं खेल रहा था, I was playing, I was playing. मैं रो रहा था, I was crying. मैं खाना खा रहा था, I was eating food. कुछ भी इस तरह का हम लोग बात कर सकते हैं। तुम लोग पढ़ रहे थे, you were reading. आप लोग मुझे सुन रहे थे, you were listening to me. ऐसा करके कुछ भी आप सोच सकते हैं, बना सकते हैं। ठीक है, मतलब उस मोमेंट पर जब छोटा पास्ट होगा, जब यही लंबा पास्ट हो जाएगा तो कैसे हम लोग सीखे थे प्रेजेंट में दोस्त, जब वही लंबा हो जाता है तो हम लोग क्या बोलते थे उसको, past perfect continuous tense. Past perfect, जब रिसेंट पास्ट में, ये पास्ट में भी जब बात रिसेंट पास्ट में की गई होगी तो ये रहा होगा, जब लॉन्ग पास्ट में हो गया होगा तो ये रिसेंट पास्ट में रहा होगा। रिसेंट पास्ट में जब यूज करते हैं तो ये हो जाता है पास्ट कंटिन्यूअस। जब यही लॉन्ग पास्ट हो जाता है, जब लॉन्ग पास्ट हो जाता है तो क्या बन जाता है ये, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। तो कैसे इसको बना देते हैं, इसका structure subject plus had plus been plus V four plus object. कैसे लिख देते हैं इसको, माँ, उस पिछला एग्जांपल हम लोग आपको क्या लिखे थे, माँ दो घंटे से खाना बना रही है, यही लिखे थे ना। यहां पर लिख दीजिए माँ दो घंटे से खाना बना रही थी। माँ क्या लिख देंगे, दो घंटे से खाना बना रही थी। सिंपल। भैया हिंदी जरूर लिखिएगा, आपको क्या बताए हैं, रीजनल लैंग्वेज में अपना अपना जरूर लिखिएगा, because it is very important to understand, क्योंकि हम लोग यहाँ रट नहीं रहे दोस्त। We are just trying to understand, we are just trying to just, हम लोग मगअप नहीं कर रहे हैं, रट नहीं रहे हैं, इसको समझ रहे हैं और समझ के अपने भेजे में डालने की कोशिश कर रहे हैं। अगर नहीं करेंगे भैया तो भेजा फ्राई हो जाएगा, ठीक है, फिर कष्ट होगा बाद में, बोलेंगे अरे सर भूल गए सर, क्या आप बताए थे। तो भैया ये भूलने वाला चक्कर बहुत खराब है, ट्राई कीजिए समझने का। ये रिसेंट पास्ट में था तो ऐसे लिखे, जब यही लॉन्ग पास्ट में हो गया तो ऐसे लिखे। इसको कैसे बोलते हैं, काम का कुछ हिस्सा खत्म हो गया होगा। मां जब खाना बना रही होगी तो काम का कुछ तो खाना बन के तैयार होगा ना, और कुछ बच रहा होगा, तो क्या लिखेंगे, Mother had been cooking food for दो घंटे से, है ना, फॉर टू आवर्स। याद होगा फॉर क्यों लगाए, पीरियड ऑफ टाइम है इसलिए फॉर लगा रहे हैं, आपको बताए थे पिछले वीडियो में, ठीक है। Mother had been cooking for cooking food for two hours, माँ दो घंटे से खाना बनाए। देखो काम का कुछ हिस्सा पहले खत्म हो गया तो हम लोग परफेक्ट यूज किए, और अभी भी काम चल रहा था तो कंटिन्यूअस यूज किए, ठीक है। अब परफेक्ट में कैसे लिखते हैं दोस्त, पास्ट परफेक्ट है ना दोस्त, पास्ट परफेक्ट Tense में कैसे लिखते हैं, इसका स्ट्रक्चर क्या होता है, subject plus had plus V three plus object. चलिए अब एक सवाल है पास्ट परफेक्ट। पास्ट परफेक्ट में इसमें दोस्त बहुत सारा क्वेश्चन पूछेंगे, आपको समझना है, कॉन्सेप्ट को क्लियर करना है। पास्ट परफेक्ट मतलब क्या हो गया, पास्ट में जब कोई काम खत्म हो जाता है, पास्ट में कोई काम खत्म। अरे भैया पास्ट का मतलब ही होता है कोई काम खत्म हो जाना भाई। पास्ट का मतलब क्या होता है, काम खत्म हो गया उसका असर नहीं है। ये ना बोले पास्ट भैया, हम और कुछ अलग बात बोले हैं, नहीं। चलिए हम एक एग्जाम्पल लिखते हैं, आपको समझ में आ जाएगा। इसको थोड़ा इरेज करते हैं, थोड़ा मजा आएगा, थोड़ा ज्यादा पेज चाहिए इसको पढ़ने के, थोड़ा ज्यादा बड़ा पेज चाहिए। चलिए इसको थोड़ा इरेज कर देते हैं, हमको थोड़ा ज्यादा स्पेस चाहिए लिखने के लिए, आपको समझाने के लिए, और मजा आएगा दोस्त। परफेक्ट में बहुत मजा आता है, सबसे मजेदार Past tense में परफेक्ट ही तो है दोस्त, जिसमें खूब अच्छा समझना है, और इसका यूज मस्त, और एग्जाम में गलती मस्त, कॉमन एरर मस्त। क्या लिखे दोस्त, past perfect tense, subject plus had plus V three plus object. हम आपसे पूछे मैं खाना खाता था, मैं खाना खाता था, मैंने खाना खाया, या मैं खाना खा चुका था। तीन वाक्य दोस्त, आपको पता होगा कि दोनों वाक्य का ट्रांसलेशन वो सेम लिखते थे, मैं खाना खाता था या मैंने खाना खाया। और एक तीसरा वाक्य लिख दिए, मैं खाना खा चुका था। एक बार बोल के देखिए, तीनों वाक्य का मतलब क्या निकलता है? हम आपको बार बार बोल रहे हैं, try to understand what exactly the meaning of these sentences. Okay, मैंने, मैं खाना खाता था, मैं खाना खाता था मतलब पहले की बात है, अभी मेरे कुछ तकलीफ हो गई होगी या कुछ भी एक्स वाई जेड रीजन रहा होगा सो that कि हम खाने में अनेबल हैं, so forget about what is the repercussion of it, हम उसको भी नहीं ध्यान में रखेंगे। हम सिर्फ इतना ध्यान में रखेंगे कि मैं खाना खाता था, मैं खाना खाता था मतलब पहले की बात है, पहले खाता था ना, आज नहीं खा रहा है, पास्ट हो गया, काम खत्म। मैंने खाना खाया, अरे भैया पहले ही खाया ना, कोई आज की बात कर रहे हैं, मैंने खाना खाया, चार दिन पहले बोलेंगे खाना खाए थे जी, हाँ सर मैंने खाना खाया था, मैंने खाना खा लिया। समझ में आ रहा है? मैं खाना खा चुका था, मतलब जिस मोमेंट में बात हो रही है उसके पहले उसने काम खत्म कर लिया, मैं खाना खा चुका था उस वक्त। तीनों तो भैया Past tense में ही है, तो ट्रांसलेशन अलग अलग क्यों बन रहा है? इसको हम लोग लिखते हैं आई एट फूड और इसका बनाएंगे आई हैड ईटन फूड। ऐसा कैसे संभव है? ऐसा कैसे संभव है कि दोनों वाक्य सेम होगा? तो एक चीज एकदम गांठ बांध के रखिएगा, इसका ये ट्रांसलेशन गलत हो जाएगा दोस्त। लेकिन बहुत सारी किताबों में आपको ट्रांसलेशन मिल जाएगा ये वाला, ठीक है। लेकिन आपको समझना है कि परफेक्ट का मतलब क्या होता है, जब काम कोई पूरी तरीके से खत्म हो जाता है। तो भैया एक चीज याद रखिए कि आप प्रेजेंट में कोई काम खत्म होता है तो पास्ट में काम खत्म नहीं हुआ होगा, पास्ट में भी तो काम खत्म हुआ होगा। जैसे आप क्लास फाइव पास किए, सिक्स पास किए, क्लास टेन पास किए, क्लास फोर पास किए, क्लास इंटर ट्वेल्व पास किए, ग्रेजुएशन पास किए, पास किए ना उस जमाने में, जिस समय आप एग्जाम दिए होंगे उस समय काम खत्म हुआ ना, तब ना पास, क्लास फिफ्थ को पास करके क्लास सिक्स्थ में गए, क्लास नाइन को पास करके क्लास टेन में गए, क्लास टेन को पास करके इलेवन में गए, इलेवन को पास करके ट्वेल्व में गए, ट्वेल्व को पास करके ग्रेजुएशन में गए, गए होंगे ना, कोई गलती तो नहीं हुई होगी। तो सिंपल आपको समझना क्या है, ये वाला वाक्य को आपको कैसे लिखना है, आई एट फूड, ये सही है। तब आप एक सवाल हमसे पूछेंगे, सर तो जब मैं खाना खा चुका था कि भी यही लिखना है तो ये काहे के लिए Tense बना, जरूरत क्या था इसका? कोई जरूरत नहीं था। जब ये तीनों वाक्य का ट्रांसलेशन एक ही तो बनाना था तो ये परफेक्ट काहे के लिए पढ़ रहे हैं, झूठ मूठ का, बिना मतलब का बेकार है।
नहीं दोस्त, बेकार नहीं है। अगर कुछ ग्रामेरियन बनाए होंगे तो कुछ सोच समझ के ही ना बनाए होंगे। यार उन लोग के सामने हम लोग की औकात क्या है यार, हम लोग तो ऐसे ही नील बटा सन्नाटा है, वो लोग तो महान लोग थे, कुछ ना कुछ तो सोच के ही बनाए होंगे। अब सोच के क्या बनाए, अब ये ध्यान रखिए। ये जो सेंटेंस है, जो Tense है पास्ट परफेक्ट Tense, तो पास्ट में ध्यान से सुनिएगा, पास्ट में जब आपको ये बताना हो, पास्ट में जब आपको ये बताना हो कि वो काम पहले खत्म हो गया था, यानी अगर इसको हम एकदम लेमन टर्म में बात करें तो जब हम पास्ट में एक से ज्यादा काम का कंपैरिजन करें, एक से ज्यादा काम, दो काम हो सकता है, तीन काम हो सकता है, चार काम हो सकता है, दस काम होता है, बीस काम हो सकता है, पचास काम हो सकता है, अगर एक से ज्यादा काम का कंपैरिजन करें और उस दो काम में, पांच काम में, पचास काम में, जो भी जितना भी काम होगा उसमें जो काम सबसे पहले खत्म हुआ होगा तो उसके लिए तो वो परफेक्ट हो गया ना। जैसे मान लेते हैं ये एक काम, एक काम, एक काम, एक काम, एक काम, इसमें काम A B C D E है, पांच काम हो गया। इसमें मान लेते हैं काम ए सबसे पहले खत्म हो गया, खत्म तो मेरा पांचों हुआ है क्योंकि सब Past tense है, लेकिन कोई काम तो होगा जो सबसे पहले खत्म हुआ होगा। अरे भैया आप अभी मान लेते हैं क्लास टेन में पढ़ रहे हैं तो क्लास वन पास किए होंगे ना, तब ना क्लास टेन में गए। बिना क्लास वन पास किए टेन में चल जाते हैं नहीं ना। तो कोई तो क्लास होगा जो आप सबसे पहले पास किए होंगे, चाहे नर्सरी पास किए होंगे, एलकेजी पास किए होंगे, यूकेजी पास किए होंगे, class one two three whatever it may be, जिस क्लास में आपका नाम लिखाया होगा स्कूल में उस क्लास को तो आप पास किए होंगे, तब ना आप नेक्स्ट क्लास में गए। उसी तरह से कोई इन कामों में से कोई काम तो होगा जो सबसे पहले खत्म हुआ होगा। तो जो काम सबसे पहले खत्म हुआ वो क्या बन गया? परफेक्ट। बाकी सब क्या बन जाएगा? सिंपल, यानी सिंपल पास्ट और पास्ट परफेक्ट। तो ये क्या हो जाएगा? पास्ट परफेक्ट, और बाकी सब काम क्या हो जाएगा? Simple past. समझ में आ रहा है दोस्त? तो इसको लिखेंगे कैसे? अब देखिए यहां पर इसको भी रेज कर दिया जाए दोस्त। अब समझना है, यहां पर अब समझेंगे बाबू। अब देखिए वो एक एग्जाम्पल रखते हैं, जैसे अब एक सेंटेंस लिखते हैं, हम लोग बचपन से पढ़ते हैं दोस्त, आप भी पढ़े होंगे, डॉक्टर के आने के पहले रोगी मर चुका था। यहां दो काम हुआ, डॉक्टर का आना और रोगी का मरना, दो काम है, काम दो है ना बाबू, डॉक्टर का आना और रोगी का मरना। तो आना और मरना दो काम है। डॉक्टर के आने के पहले रोगी मर चुका था, ठीक है भैया रोगी मर गया, ठीक है मार लिए, डॉक्टर को बुला लिए, चलो बुला लिए, दो काम हुआ मेरे लिए। हमको बस मरना और जीना नहीं, हमको बस अपना ग्रामर के हिसाब सोचना, सेंटेंस के सोचिए। दो काम हुआ, एक आना एक मरना। कौन काम पहले हुआ? रोगी पहले मरा कि डॉक्टर पहले आया? रोगी पहले मर गया, डॉक्टर के आने के पहले ही रोगी मर गया था। नहीं, पहला काम कौन होगा? मरने का काम हुआ। तो रोगी मर गया, तो इसको किसमें लिखेंगे? पास्ट परफेक्ट में। उसके बाद कौन आया? डॉक्टर आया, तो इसको किसमें लिख देंगे? सिंपल पास्ट में। जो काम पहले खत्म होगा उसको परफेक्ट में, क्यों? परफेक्ट का मतलब ही होता है काम का पूरी तरीके से खत्म हो जाना। इससे पता चल रहा है ना कि यह काम पूरी तरीके से खत्म हो गया, रोगी मर गया, तब डॉक्टर आया, यानी एक काम पूरी तरीके से कंप्लीट हो गया। जब काम पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाता है तभी हम उसको परफेक्ट बोलते हैं दोस्तों, नहीं तो परफेक्ट नहीं बोल सकते हैं, क्योंकि काम तो दोनों खत्म हुआ है, पास्ट में ही दोनों खत्म हुआ है, तो हम कैसे समझें कि कौन परफेक्ट है कौन सिंपल है। तो इसको समझने के लिए क्या करना पड़ेगा, जो काम पास्ट में भी जो पहले खत्म होगा उसको लिखेंगे परफेक्ट में, नहीं तो बाकी को लिखेंगे सिंपल में। यहां पर आपको समझ में नहीं आएगा खाना खा चुका था मतलब क्या, कब, किसके साथ कंपैरिजन में, कुछ पता चलेगा नहीं पता चलेगा दोस्त, इसलिए इसको भी हम लोग सिंपल में लिखते हैं। अगर कोई वाक्य सिंगल सेंटेंस हो तो उसको हम लोग जनरली सिंपल पास्ट में लिखते हैं। याद रखिएगा ये कॉमन एरर है, ये कॉमन एरर है। आई हैड ईटन फूड गलत सेंटेंस है, वहां आई एट फूड होना चाहिए। कॉमन एरर में आता है दोस्त, हर एग्जाम में आएगा इस तरह क्वेश्चन, कभी ना कभी आप फंस जाएंगे, तो याद रखिएगा एग्जाम में कॉमन एरर में रहेगा, ये वाला सेंटेंस दिया रहेगा और आपको पूछा रहेगा कि कौन सा वाक्य गलत है, तो कभी भी इसको टिक मत मारे, मतलब सही मत मारिएगा, ये गलत में है, ठीक है, ये हमेशा गलत रहेगा, सही इसको मारिएगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए, हाँ सिंगल सेंटेंस में भी इस तरह का यूज करते हैं, बट उसका मतलब निकलना चाहिए कि कुछ काम पहले खत्म हो गया, अर्थ निकलता है, ठीक है, याद रखिएगा। उस तरह का भी वाक्य आपको बताएंगे, जैसे कि आपको कोई बोलता है कि आप दिल्ली में रहे थे क्या? Yes I had been to Delhi, मतलब क्या, मैं दिल्ली में रहा था।
आप लंबे समय बिताए थे, काम पास्ट परफेक्ट में हुआ, काम परफेक्ट हुआ था, ठीक है, इसलिए लोग उसको कैसे यूज कर लेता है, I had been to Delhi, ठीक है, ऐसा करके वाक्य में ये लिखते हैं हम लोग। लेकिन जिसे पता चलना चाहिए, आपके बोलने से पता चलना चाहिए कि काम कंप्लीट हुआ है पास्ट में, ठीक है। इसको कैसे बनाएंगे? इसको बनाएंगे the patient had died before the doctor came. The patient had died before the doctor came. एक वाक्य और भी हम आपको बताते हैं, जैसे हम लोग क्या बोलते हैं, स्कूल पहुंचने के पहले घंटी लग चुकी थी, ऐसा बोलते हैं ना, स्कूल पहुंचने के पहले, स्कूल पहुंचने के पहले घंटी लग चुकी थी। मैंने कौन काम हुआ? घंटी लग चुकी थी, मतलब कौन काम पहले हुआ? दो काम हुआ, हम स्कूल पहुंचे और वहां घंटी लग गई, दोनों में से कौन काम हुआ? पहले घंटी लगी ना भैया, तो घंटी लगने का काम पहले हो गया, यानी कि परफेक्ट हो गया, यानी ये हमारा क्या हो गया, परफेक्ट। बाद में हम पहुंचे तो क्या बन जाएगा, क्या बनेगा भैया, सिंपल, सिंपल पास्ट, और यहां हो जाएगा पास्ट परफेक्ट। अब बना दीजिए द बेल हैड, अब घंटी लगने को कैसे लिखते हैं, रिंग रंग रंग, रंग बिफोर मेरे स्कूल पहुंचने के पहले लगा दिए आई रीच्ड स्कूल, मतलब the bell had rung before I reach the school, मतलब मेरे स्कूल पहुंचने के पहले घंटी लग चुकी थी। अब आपको एक चीज ध्यान रखना पड़ेगा भैया, V one, V two, V three, V four, V five आपको तो बढ़िया से ध्यान में रख लेना पड़ेगा। हम इसके लिए एक अलग से वीडियो ला दे रहे हैं, लेकिन आपको बढ़िया से ध्यान में रखना है, बिना उसके ध्यान में रखे आप पूरे सिस्टम को समझ नहीं पाएंगे, हम आप कंफ्यूज हो जाएंगे भैया, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग समझ लिए प्रेजेंट समझ लिए, इस वीडियो में हम लोग पूरा का पूरा Past tense समझ लिए। ये हमारा क्रक्स था इसमें समझने का। जब पास्ट में आदत होगी तो ये लिखेंगे, जब पास्ट में कोई रिसेंट पास्ट में शुरू हुआ होगा और चालू होगा तो हम लोग ये लिखेंगे, यानी कि पास्ट कॉन्टिन्यूअस लिखेंगे। जब वही काम पूरी तरीके से खत्म हो जाती है, एक से ज्यादा काम का तुलना करते हैं तो परफेक्ट लिखते हैं। जो काम पहले खत्म हुई उसको परफेक्ट में, जो काम बाद में खत्म होगी उसको क्या लिखेंगे बाबू? उसको सिंपल में लिखेंगे। और पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस मतलब जैसे हम लोग प्रेजेंट में पढ़े थे, काम का एक हिस्सा पहले खत्म हो गया, दूसरा हिस्सा चालू रहेगा, तो जो काम पहले खत्म हो गया और काम चालू भी है, यानी दोनों पता चल रहा है, यानी कि पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस। क्लियर है दोस्त? इस तरह से आपको एक क्वेश्चन भी पूछे हैं, याद रखना है। क्या क्वेश्चन क्या है? Past tense का सेंटेंस लिखना है और अर्थ किस में आना चाहिए? प्रेजेंट में आना चाहिए। अर्थ किस में आना चाहिए? प्रेजेंट में। ये बहुत इंपॉर्टेंट है भैया, ध्यान रखना है। बहुत लोग आपसे पूछ देंगे तो आप क्या कीजिएगा, उसमें क्या बताइएगा आप कि ऐसा वाक्य बोलिए जो पास्ट में लिखा हुआ हो लेकिन अर्थ प्रेजेंट में आ रहा हो, अर्थ प्रेजेंट में आ रहा हो। ठीक है, आपको बताना है। अगले वीडियो में मिलते हैं दोस्त, इसका आंसर देंगे आपको और हम लोग future tense पढ़ेंगे। क्लियर है? चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you दोस्त।